सुप्रभात बच्चों। आज हम जो है, हमने नाव बनाओ नाव बनाओ कविता जो है इसको पढ़ना है और उसके बाद हम जो है इसके जो प्रश्न उत्तर जो है उनको करेंगे। मैं आपकी दो बार जो गूगल मीट ले चुका हूँ उसमें हमने इस कविता को पढ़ा है और उसके बाद अब हम जो है इस कविता को एक बार और मैं आपको पढ़ के दूँगा, पढ़ के सुनाऊँगा, फिर आप इसको याद करेंगे, पढ़कर खुद पढ़ेंगे और याद भी करेंगे। ठीक है? और साथ ही साथ अब हम क्या करेंगे, आज मैं आपको इसे कुछ प्रश्न उत्तर बता रहा हूँ, जो कि मैंने आपको उसमें उनका बताया था किस तरह से उत्तर आएगा, किस तरह से हम उनको प्रश्नों को लिखेंगे, विवरण किस तरह से मैंने बताया था आपको, उसको एक्सप्लेन किया था, तो उन्हीं को हम आपको यहाँ पर उनको प्रश्न उत्तर को मैं दोबारा से करूँगा, तो फिर आप जो है उसमें इनको अपनी कॉपी में सुंदर तरीके से लिखेंगे। ठीक है? तो सबसे पहले जो है हम इसको पढ़ते हैं। ठीक है? तो सबसे पहले जो हम देखेंगे बेटा कि किस तरह से हमारा कविता है, आपको दिख रही होगी, नाव बनाओ नाव बनाओ। ठीक है, कविता का नाम है नाव बनाओ नाव बनाओ। ठीक है ना? तो नाव बनाओ नाव बनाओ, और हमने इस कविता को पढ़ा, नाव बनाओ नाव बनाओ, इस तरह से है। मैं इसको बार पढ़ के और बता रहा हूँ आपको। नाव बनाओ नाव बनाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, वह देखो पानी आया है, घिर घिर कर बादल छाया है, सात समंदर भर लाया है, तुम रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। पानी सचमुच खूब पड़ेगा, यानी खूब सारी बारिश होगी, पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा, धरेगा मतलब रखेगा, यानी घर में भी खूब सारा पानी आ जाएगा अगर आप ऐसे करेंगे तो, लाकर उसमें नदी धरेगा। ऐसे में तुम तुम भी लहराओ, भैया मेरे जल्दी आओ। हल्की मेरी नहीं टटोलो, यानी गुल्लक के बारे में, जल्दी से अपनी गुल्लक टटोलो, क्या कहते हैं वो, तो गुल्लक भारी अपनी खोलो, गुल्लक भारी अपनी खोलो। ठीक है, हल्की मेरी नहीं टटोलो, यानी मेरी तो हल्की है, कम पैसे हैं, उसको मत टटोलो। पैसे नए नए ही रोलो, रोलो का मतलब आप उनको गिरा हुआ सर, हम पैसों को गिराते हैं उनको कहते हैं रोलो। ठीक है, पैसे नए नए ही रो। फिर बाजार लपक तुम लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, यानी फिर उसके बाद बाजार तुम जाओ जल्दी से और ले आओ कागज़ चमकीला, लाल, हरा या नीला पीला, रंग बिरंगा खूब रंगीला, यानी रंग बिरंगे कागज़ लेके आओ जिनसे हम नाव बनाएँगे। कैंची चुटकी हाथ चलाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। छप छप कर कूड़े से अड़ती, बूंदें लहरों लड़ती बढ़ती, यानी बूंदें जो है नीचे सामान गिरा रहता है उसमें गिरती हैं तो आवाज़ आती है उनकी। सबकी आँखें चढ़ती गड़ती, नाव तैरा मुझको हरसाओ, यानी अपने बड़े भाई को कह रहा है कि जो नाव है उसको तैराओ और मेरे को उसमें आप खुश करो। भैया मेरे जल्दी आओ। क्या कहते मेरे बस का क्या? अब उसके बड़े भैया कहते हैं, क्या कहते मेरे बस का क्या, है ना, ये कहते कि मेरे बस का कुछ नहीं है जो आप कह रहे हो। क्या कहते मेरे बस का क्या, खोट सभी है बस आलस का। वो कहता है कि ऐसा नहीं है आपको नहीं आती बनाने, कहता है कि आप सिर्फ आलस कर रहे हो, ठीक है। और अंतिम पंक्तियाँ हैं, आलस छोड़ो सब कर पाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। और जो ये कविता लिखी है, जो इस कविता को लिखा है हरिकृष्ण दास गुप्ता। कौन है इन्होंने लिखा है? हरिकृष्ण दास गुप्ता। और उसके बाद तो हमने पढ़ ली कविता। इस कवि कवि जो है इसके हरिकृष्ण दास गुप्ता हैं। और अब इसके बाद हम क्या करेंगे, तो बच्चों हमने कविता पढ़ी, अब इसके ना प्रश्न उत्तर हैं बच्चों, इन प्रश्न उत्तरों को हम करेंगे, ठीक है। आप इनको कॉपी में लिखेंगे। नाव बनाओ नाव बनाओ, प्रश्न उत्तर, इसके प्रश्न उत्तर हैं। पहला प्रश्न है, क्या कहते मेरे क्या बस का, भैया ने क्या बहाना किया और क्यों? उन्होंने कहा ना ऐसा, क्या कहते मेरे क्या बस का, तो कहते भैया ने क्या बहाना किया और क्यों। तो हम इसका उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत कविता के अनुसार भैया ने बहाना किया कि वह नाव बनाना नहीं जानता है, ये काम उसके बस का नहीं है, क्योंकि वह भैया जो है उनका भैया जो आलसी था, वो आलसी था तो आलस में वो कहते कि मैं नहीं करता हूँ, तो इसलिए उन्होंने ये कहा। तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये आप, ये काम उनके बस का नहीं है, और क्योंकि वह भैया आलसी था, वो काम नहीं करना चाहता था, ठीक है। दूसरा प्रश्न, प्रश्न दो, बूंदें लहरें लड़ती बढ़ती, ये कविता की पंक्ति है, बूंदें लहरें लड़ती बढ़ती, तो इसका कौन बूंदें और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है, वो कहना, उनका कहना है कि इसमें आप बताओ कि कौन बूंदों से लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ती है। तो प्रस्तुत कविता के अनुसार रंग बिरंगे कागजों से बनी नाव, उन्होंने कागजों से नाव बनाई ना, वो जो है बूंदों से, बारिश भी हो रही है, बूंदें गिर रही है और नीचे पानी है उसमें, तो प्रस्तुत कविता के अनुसार रंग बिरंगे कागजों से बनी नाव बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है, ठीक है। किससे बढ़ रही है आगे? वो बूंदों और लहरों से आगे बढ़ रही है। प्रश्न तीसरा है, गुल्लक भारी अपनी खोलो। तो कहता है कि गुल्लक भारी जो है वो अपनी खोलो। किसकी गुल्लक भारी है, किसकी गुल्लक हल्ली हल्की है, तो ये वो बताना चाह रहे हैं। तो बच्चों उसमें वो बताना चाह रहा है किसकी गुल्लक भारी है और किसकी गुल्लक हल्की है। तो इसमें वो बताते हैं कि प्रस्तुत कविता के अनुसार भैया की गुल्लक भारी है, जो बड़े भैया हैं उनकी गुल्लक तो भारी है, और जो छोटे भैया हैं कवि हैं उनकी गुल्लक हल, हल्की है। उनके गुल्लक में हल्की का मतलब है कि उनके गुल्लक में कम पैसे हैं, और जो भैया हैं उनके गुल्लक में ज़्यादा पैसे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप इन तीन प्रश्नों को करेंगे और जो कविता है उसको याद करेंगे। ठीक है बच्चों, आज हम इतना काम करेंगे और काम करने के बाद आप मेरे को उसको होमवर्क ग्रुप में आप भेजेंगे कि हमने ये काम कर लिया, और फिर जब नेक्स्ट हम गूगल मीट लेंगे तो उस पर भी मैं आपका इनको देखूंगा। ओके, धन्यवाद। धन्यवाद बच्चों।